परमाणु हमले का सायरन बजता है तो सभी सैनिक इधर उधर भागने लगते हैं। आर्मी वाले कैदियों को भी जेल से आजाद करने लगते हैं। चारों ओर अफरा तफरी मची हुई है। सारे कैदी अपनी जान बचाने में लगे हैं। तभी एक जापानी सैनिक की नजर अंडरग्राउंड तहखाने के कैदी पर पड़ती है, जिसे वो बाहर निकलने के लिए कहता है, पर वो ये कहते हुए मना कर देता है कि बाहर परमाणु हमला होने वाला है, तुम भी यहाँ आ जाओ। इससे पहले कि सैनिक कुछ समझ पाता हमला हो जाता है तो लोगन उसे अपने अंडरग्राउंड सेल में ले जाता है। वन के विस्फोट से सेल का गेट खुला ही रह जाता, जिस कारण लोगन का पूरा शरीर जल जाता है, पर वो सैनिक को लोहे के कवच से बचा लेता है। लेकिन कुछ ही पल में लोगन की बॉडी खुद को हील करके पहले जैसा बना देती है, जिस पर सैनिक पूछता है कि ये तुमने कैसे किया, तो लोगन कहता है कि मेरे शरीर में ऐसी सुपर पावर है जिस कारण मेरे घाव अपने आप ही तुरंत भर जाते हैं और नहीं मैं कभी बूढ़ा होता हूँ। सैनिक उसे अपनी जान बचाने के लिए शुक्रिया बोलता है और फिर दोनों यहाँ से बाहर निकल जाते हैं।